नमस्ते, जय श्री कृष्णा। आज बनाते हैं नवरात्र स्पेशल साबूदाने और लौकी का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। साथ में मैं बनाई हूँ खजूर और किशमिश की चटनी। शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाई। आपके परिवार में सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। मैं लौकी तोड़ करके लाई हूँ अपने ऑर्गेनिक गार्डन से। हरी हरी ताज़ी ताज़ी प्योर ऑर्गेनिक लौकी मेरे पास है। इसे थोड़ा सा लौकी मैं कद्दूकस करके ले ली हूँ। लूँगी मैं आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा है साबूदाना। छः घंटों के लिए मैं भिगो करके रख दी थी। आधी कटोरी से थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर मेरे पास रवा है। इन तीनों चीज़ से मैं बनाऊँगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैं जरा सा भी तेल का प्रयोग नहीं करूँगी। यह नाश्ता सात्विक तो है ही, साथ ही सेहतमंद भी है और स्वादिष्ट भी है। पैन में मैं डाली हूँ पानी और इस पानी में डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑरिगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। इसमें डालूँगी आधी चम्मच जीरा, साबुत जीरा डाल रही हूँ। कभी कभी बिना प्याज और लहसुन के इस्तेमाल से ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी खाना या नाश्ता बन करके तैयार होता है। अब ले रही हूँ इसमें आधी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, ताज़ी ताज़ी कुटी हुई काली मिर्च का प्रयोग करूँगी। सेंधा नमक डाल रही हूँ। आप अगर व्रत में हो तो सेंधा नमक डालिए, व्रत में नहीं हो तो सेंधा नमक डालने की कोई आवश्यकता या ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी नमक इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। लौकी को एक से दो मिनट के लिए मैं उबाल लूँगी। उबलने के बाद मैं इसमें डालूँगी साबूदाने को। बिना ज़्यादा मेहनत के बनकर के आसान तरीके से तैयार हो जाती है। आप चाहें तो इसे वेट लॉस के लिए भी खा सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी तेल का प्रयोग नहीं हुआ है, ना बटर का प्रयोग मैं की हूँ, ना ही घी का प्रयोग करने वाली हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैं कुछ देर के लिए इसे उबाल लेती हूँ। साबूदाना को भी मैं एक से दो मिनट के लिए उबाल लूँगी। बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा हो रहा है, ना तो खुल करके बारिश ही हो रही है और ना ही खुल करके धूप ही हो रही है। साबूदाना को उबलते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी रवा, यानी कि सूजी। इस दौरान मैं इसमें डाल देती हूँ रवा को और अच्छे तरीके से, ताकि इसमें गुठलियाँ नहीं बन जाएं, तो चलाते रहती हूँ। चलाते जाना है जब तक यह थोड़ा सा गाढ़ा टेक्सचर का नहीं हो जाए। इसे गाढ़ा करना है, इतना गाढ़ा करना है ताकि इसकी लोइयां आराम से बन जाए। साबूदाना भी पकी पकाई हो जाती है, लौकी भी पक चुकी होती है और रवा भी इसी दौरान पक चुकी होती है। इसमें कच्चापन नहीं रहता है। यह सुपाच्य नाश्ता है, आसान तरीके से पच भी जाता है, अपच जैसी कोई समस्याएं ही नहीं होती हैं। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता है। इसे एक बार आप बना करके ट्राई ज़रूर करें। अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, लाइक कर दें, कमेंट भी कर दें, क्योंकि इसमें आपके पैसे नहीं लगते हैं।
मेरा मनोबल ज़रूर बढ़ता है। अब करती हूँ चटनी की तैयारी। लेती हूँ एक बर्तन, इसमें डालती हूँ बीज निकाले हुए इमली, किशमिश और बीज निकले हुए खजूर को। एक चम्मच इसमें डालती हूँ सौंफ। इन सभी चीज़ों को मैं दो से तीन मिनट के लिए उबाल लूँगी। आवश्यकता आपको महसूस हो तो थोड़ा सा पानी और डाल दें ताकि अच्छे तरीके से ये सभी सामान उबल सके। अगर आपके पास पर्याप्त समय हो तो इन सभी चीज़ों को चटनी बनाने के पहले भिगो भी सकते हैं। समय का अभाव था इसलिए मैं इसे उबाल ली हूँ ताकि अच्छे तरीके से ये फूल जाए। फूल चुका है, इसे ठंडा होने के लिए मैं छोड़ दी हूँ। सूजी का मिक्सचर ठंडा हो चुका है। बना लेती हूँ छोटी छोटी सी टिक्की। कुछ इस तरीके से आपको टिक्की बना लेनी है, ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस मोटा मोटा सा ही टिक्की बनाना है। जिस तरीके से साबूदाने की टिक्की होती है ना, उसी तरीके से इसे बनाना है। सभी टिक्कियों को सेकने से पहले मैं बना करके एक प्लेट में रख देती हूँ, इसके बाद सेकूंगी। दिल तो ये चाहे हर पल तुम्हें हम बस यूँ ही देखा करें, मर के भी हम ना तुमसे जुदा हो, आओ कुछ ऐसा करें, दिल में समा जा, आ पास आ जा। उबाले हुए सभी चीज़ें ठंडी हो चुकी हैं, इसे पीस लेती हूँ। एकदम बारीक पीसना है, अगर पानी की आवश्यकता हो तो थोड़ी थोड़ी मात्रा में हमें मिलाना भी है। लेती हूँ एक बर्तन, इसमें डालती हूँ डेढ़ चम्मच के करीब चीनी। यह करीब 100 ग्राम चीनी होगी। अगर आप चाहें तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें मिठास के लिए शहद का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको चीनी से कोई परहेज नहीं है तो चीनी शौक से डालिए। थोड़ा सा सेहत का ख्याल रखते हुए ज़्यादा चीनी का प्रयोग नहीं ही करें। इसमें डाल दी हूँ कश्मीरी मिर्च पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच अमचूर पाउडर। सभी को मिला लेती हूँ। आपको घी से भी परहेज नहीं हो तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। मैं घी नहीं डाली हूँ, घी डालने से इसका स्वाद और ज़्यादा अच्छा होता। खटास के लिए मैं इसमें इमली का प्रयोग की हूँ। अगर आपको और ज़्यादा खटास चाहिए तो नींबू का रस दो से तीन चम्मच डाल दें। चटनी का थोड़ा सा टेक्सचर गाढ़ा गाढ़ा सा हो रहा था, इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी देखिए कुछ इस तरीके से हो चुकी है। मैं कर देती हूँ चूल्हे को बंद। अब लेती हूँ एक नॉन स्टिक कढ़ाई, इसके ऊपर डालती हूँ बनी बनाई टिक्कियों को। आंच को मैं रखती हूँ मध्यम तेज।
कम नहीं रखना है, मध्यम रखना है, मध्यम में भी थोड़ा सा तेज़ रखना है ताकि धीमी धीमी आंच पर ये सारी टिक्कियाँ सिकती जाएं। और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ सफ़ेद रंग की तिल को। तिल डालने से जब हम इसे उलटते पुलटते हुए सेकते हैं तो बहुत ही अच्छा खुशबू भी आता है और तिल के बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। तो तिल का या किसी भी सीड्स का प्रयोग हमें अपने खाने में करना ही चाहिए, चाहे वो अलसी के बीज हों, तिल हों, खरबूजे के बीज हों, इन सभी का प्रयोग हमें खाने में करना ही चाहिए। आप देख रहे हैं मैं आंच को धीमा रखते हुए सभी टिक्कियों को उलटते पुलटते हुए सेक रही हूँ। थोड़ा सा वक्त लगता है, जब यह सिक करके तैयार हो जाता है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। आप चाहें तो इसमें बटर का प्रयोग कर सकते हैं। बटर के प्रयोग ना भी करने पर भी देखिए अच्छे तरीके से ये टिक्कियाँ सिक चुकी हैं। कर लेती हूँ प्लेटिंग। प्लेट में डालती हूँ सिकी हुई टिक्कियों को। आप एक बार बना करके ज़रूर ट्राई करें। सात्विक रेसिपी है, कोई तरक भरक प्याज वगैरह नहीं है, तो यह थोड़ा सा आपको हो सकता है सादा सादा सा लगे। अगर आपको तीखा पसंद हो तो टिक्कियाँ बनने के दौरान ही इसमें हरी मिर्च थोड़ा सा कूट करके आप डाल सकते हैं। टिक्कियों के ऊपर मैं डाल रही हूँ कटी हुई हरी धनिया और इसमें डाल रही हूँ खजूर की चटपटी चटनी। तो लीजिए बन करके तैयार हो चुकी है व्रत स्पेशल नाश्ता। आप भी इंजॉय कीजिए इस नाश्ते का। मेरे वीडियो में बने रहने के लिए मैं आपका दिल से धन्यवाद करती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। माता रानी की कृपा आप सभी के ऊपर बनी रहे। हैप्पी नवरात्रि।